हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो half shorting के बारे में मेरे को काफ़ी भाइयों बोल रहे हैं कि डीसी मशीन से half shorting को कैसे ट्रेस करें सही तरीके से। तो आज मैं आपको सही ट्रिक से समझाऊंगा। आपको ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना, क्योंकि आप लोग स्किप करके देखते हो, इसकी वजह से फिर मेरे को बार बार कॉमेंट करते हो कि आप लोगों ने बताया नहीं। तो मैं ऑलरेडी सब बता देता हूँ वीडियो में, तो आप लोग पहले वीडियो पूरा देखिए, उसके बाद ही कॉमेंट कीजिए मुझे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास हाफ शॉर्ट कंडीशन का फ़ोन है। तो हमने यहाँ पे सबसे पहले 4.1 वोल्ट सेट कर दिया है और एम्पियर मैंने 3 एम्पियर पे सेट करके रेडी रखा है। तो बाद में मैं आपको 1.5 वोल्ट और 3.1 एम्पियर का भी लास्ट में आपको दिखा दूंगा, उससे भी हम किस तरीके से चेक कर सकते हैं, तो वो भी मैं आपको बाद में दिखा दूंगा। तो हमने यहाँ पे फ़ोन को ओपन करके रखा है। तो अभी हम सबसे पहले क्या करेंगे, मल्टीमीटर से आपको चेक करवाएंगे कि हमारे मल्टीमीटर में क्या रीडिंग आ रही है। तो हमने मल्टीमीटर को बीप मोड में रख दिया है और आप यहाँ पे इसकी रीडिंग देखिए, सिक्सटी सिक्सटी सेवन तक हमारी रीडिंग आ रही है। अभी हम प्रूफ को चेंज करते हैं तो यहाँ पे हमारी सिक्सटी तक हमारी रीडिंग आ रही है। तो हमारी दोनों साइड इतनी कम रीडिंग आ रही है। तो अभी हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे देख सकते हो हमारी सील्ड पहले से ही हमने निकाल के रेडी रखी है, क्योंकि वो सब निकालूंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा। ऑलरेडी आप लोगों के पास टाइम ही नहीं रहता है सब चेक करने का, इसकी वजह से मैं ऑलरेडी निकाल के रेडी रखा है। तो मैं फिर से आपको डीसी मशीन में चेक करवा देता हूँ कि हमने 4.1 वोल्ट सेट कर दिया है और 3 एम्पियर भी हमने सेट करके रेडी रखा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अभी हम क्या करेंगे, हमारी पावर आईसी है, पीएमआई पीएमआईसी है, पीएमआई है और चार्जिंग आईसी है, और तीनों पे हम यहाँ पे थोड़ा रोजिन लगाएंगे और चेक करेंगे कि हमारी कहाँ यहाँ पे शॉर्टिंग है कि नहीं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास ये रोजिन पेस्ट है। तो हम सोल्डरिंग आयरन की मदद से हम इसमें थोड़ा रोजिन लगाएंगे, फिर हम डीसी के साथ कनेक्ट करेंगे। तो आप ये वीडियो दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना, क्योंकि आपको ट्रेसिंग में सब कुछ आसान तरीके से पता चल जाएगा। क्योंकि ये 5 एम्पियर वाली डीसी आपके पास होगा तो आपको आसान तरीके से सेकेंडरी की शॉर्टिंग आप निकाल सकोगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको इसकी मदद से इस तरीके से हल्के हाथों से ऊपर ऊपर से रगड़ना है, आपको इसके ऊपर नहीं रखना है, थोड़ा सोल्डरिंग आयरन ऊंचा ही रखना है, ताकि क्या होगा उसका धुआं है वो हमारी आईसी पे सही तरीके से लग जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हम इस तरीके से इसमें रोजिन को लगाते हैं। तो आप यहाँ पे देख लीजिए। तो अभी हम क्या करेंगे, हम डीसी के साथ कनेक्ट करेंगे। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, हम इसका पॉजिटिव है, हम पॉजिटिव पे लगाएंगे और ग्राउंड तो हम कहीं पे दे देंगे। तो अब यहाँ पे देख सकते हो हम ग्राउंड यहाँ पे इसके साथ कनेक्ट कर देते हैं और पॉजिटिव को हम यहाँ पे इसके साथ लगा देते हैं। आप यहाँ पे देख लीजिए। तो हमारे देखिए दोस्तों एक डायोड भी हमारा मेल्ट हो चुका है और अभी आपको मैं और भी दिखाऊंगा।
आप यहाँ पे देख लीजिए हमारी जो चार्जिंग आईसी है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। चार्जिंग आईसी भी मेल्ट हो गई और उसके बाजू में हमारा जो डायोड है वो भी मेल्ट हो चुका है। और अभी आप यहाँ पे रीडिंग देखिए इसकी, हमारा 2.8 एम्पियर तक हमारा चला चुका है। तो इसका मतलब है कि आपको इस तरीके से ट्रेस करना है कि आपके पास कोई भी हाफ शॉर्टिंग की फ़ोन आए तो आपको इस तरीके से ट्रेस करना है। रोजिन लगा कि आपके पास ये वाली डीसी होगी 5 एम्पियर की तो काफ़ी अच्छा रहेगा, शॉर्टिंग को आसान तरीके से आप ट्रेस कर पाओगे। तो मैं आपको एक बार फिर से दिखाऊंगा कि हमारी कितनी मेल्ट हो रही है। हमारी दूसरी कोई भी आईसी मेल्ट नहीं हो रही है, हमारी एक चार्जिंग आईसी और उसके बाजू में जो डायोड है वो दोनों मेल्ट हो रहा है। तो आपको इस तरीके से इसको ट्रेस करना है और आपको आईसी को चेंज कर देने का है। तो आईसी हमारे पास अभी अवेलेबल नहीं पड़ी है, इसकी वजह से मैंने आपको ट्रेसिंग ही दिखा दी है। मैंने कल डीसी का वीडियो बनाया था, उसमें मेरे को काफ़ी भाई बोल रहे थे कि आप ट्रेसिंग करके दिखाए इस तरीके से कि सेकेंडरी शॉर्टिंग को किस तरीके से ट्रेस करें, ऐसा मेरे को कमेंट आ रही थी। इसकी वजह से मैंने सोचा कोई बात नहीं, इस पर एक वीडियो बना देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे फिर से थोड़ा रोजिन को लगा दिया है और मैं आपको डीसी के साथ कनेक्ट करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख लीजिए मैंने ग्राउंड को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है और मैं फिर से इसके साथ पॉजिटिव पे हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पे कनेक्ट करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया और हमारी आईसी मेल्ट होने लगी है और यहाँ पे हल्का सा धुआं भी निकल रहा है। इसका मतलब है हमारी जो भी प्रॉब्लम है हमारी चार्जिंग आईसी में ही प्रॉब्लम है, हमें चार्जिंग आईसी को चेंज कर देने का है। तो आपको इस तरीके से ट्रेस करना है। आपकी पीएमआई भी ख़राब हो सकती है, पीएम भी ख़राब हो सकती है, आपका कोई भी रजिस्टर भी ख़राब हो सकता है, आपका डायोड भी ख़राब हो सकता है। तो आपको इस तरीके से ट्रेस करना है। तो मेरे को कमेंट आ रही थी, इसकी वजह से मैंने आपको ओनली ट्रेसिंग ही दिखाया है और आपको इस तरीके से इसको सेट करके रखना है। और मैं आपको और भी दिखाऊंगा कि कल मैंने वीडियो में बताया था कि हम 1.5 वोल्टेज रखेंगे सेकेंडरी में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हम सेकेंडरी में आपको यहाँ पे ही दिखाएंगे 1.5 वोल्टेज हमने सेट करके रखा है और 3.1 एम्पियर हमने रखा है। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, अभी हम कनेक्ट करते हैं कि हमारी आईसी मेल्ट हो रही है कि नहीं। तो अभी हम यहाँ पे प्रेस करते हैं तो अभी हमारा डीसी ऑन हो चुका है। तो हमने यहाँ पे कनेक्ट किया है तो हमारे यहाँ पे कोई भी आईसी देखिए दोस्तों मेल्ट नहीं हो रही है। तो मैंने आपको बताया था कि आपको सेकेंडरी में इस तरीके से ट्रेस करना है, तो आपको इस तरीके से नहीं होता है तो आपको मैंने बताया कि आपको 4.1 वोल्ट सिलेक्ट करके रखना है और 3 एम्पियर पे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपकी शॉर्टिंग नहीं निकलती है तो ही आपको 4.1 रखना है और 3 एम्पियर पे सेट करना है। तो इसकी वजह से मैंने आपको लास्ट में भी दिखा दिया, वरना क्या होगा आप सीधा ही 1.5 एम्पियर में काम करोगे, आपको ट्रेसिंग नहीं कर पाओगे। इसकी वजह से मैंने यहाँ पे आपको दिखा दिया है। तो आज के लिए बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हम ऐसी वीडियो आपके लिए डेली लाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।